तो फाइनली rrc group d का scorecard जारी कर दिया गया है। आप चाहें तो पीईटी के लिए क्वालिफाई थे या फिर नॉट क्वालिफाई थे, दोनों लोग अपना रिजल्ट देख पाएंगे। यहाँ पर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट बॉक्स में आपको इस वेबसाइट का लिंक मिलेगा, सरकारी रिजल्ट एच डी डॉट कॉम, और वहाँ जा कर के आपको इस तरह का पेज मिलेगा। अगर आप जानना चाहते हैं कि percentile में कौन सा रूल लगा है तो आप यहाँ क्लिक कर सकते हैं। अगर आप अपना रिजल्ट के साथ scorecard देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ क्लिक करना होगा और उसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज होगा जहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और अपना डेट ऑफ बर्थ और लॉगिन वाले पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरह का सेक्शन होगा, कैंडिडेट डिटेल, कैंडिडेट रिस्पांस और scorecard. आपको सीधे scorecard वाले पे जाना होगा। यहाँ पे आपका ऊपर रजिस्ट्रेशन नंबर, बाद में रोल नंबर, यहाँ पे आपका नाम, आपका जोन, आपने किस जोन से किया है, ये सब कुछ दिख जाएगा। आपने कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट किया था, कितने क्वेश्चन आपने सही किए, कितने गलत किया, और आपका नॉर्मलाइज स्कोर कितना है वो आपको यहाँ दिखेगा। और यहाँ पे अगर आप पीईटी के लिए शॉर्ट लिस्ट हैं तो आपको यस या फिर नो दिखता है। तो इस तरह आप अपना चेक कर पाएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करें और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें।